एलो स्टुदेंट्स, क्लास 11 का जो चेप्टर हमने स्टार्ट कर रख है, चेप्टर 11 एलेमेट्स ओफ मैथमेटिक्स बुक से और वो चेप्टर है अपका कॉनिक सेक्षन, तो कॉनिक सेक्षन पर हमने अभी तक जो पढ़ा है, एक बार उसको देखते हैं, हमने कॉनिक उसको देखा था, जो PS by PM एक्वल एक्सेंट्रिसितिक एकवल आया था, और उसके बाद हमने पैराबोला, जो इसका कॉनिक सेक्षन है, एक पार्ट है, उसको हमने इसका बेसिक कंप्लीट किया और इस पर बेस्टिकिशन भी किये थे, उसके बाद हमने इलिप्स, अभी ले हैं, तो इस चैनल को सبस्क्राइब जरूर कीजिए, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करतें, कॉनिक सेक्षन की किसी भी फिगर को जनरेट करने के लिए हमको कॉनिक सेक्षन کی mathematical definition का use करना होगा, और वो mathematical definition क्या थी, कोई एक movable point होता है, जो की कोनिक सेक्षन represent करेगा, create रहे थे उसकी distance और उसी point P से किसी एक fixed line जिसको हम directrix बोल रहे थे उस line से इस point P की distance दोनों का ratio constant रहता है और उस constant को हमने E लिखा था यानि PS by PM को हमने E के equal लिखा था ठीक है और इस E को हमने बोला था eccentricity अब यहाँ पे हम hyperbola create कर रहे हैं तो hyperbola के लिए आपको यह condition द्यान रखने है जो eccentricity है वो X से बड़ी आती है मतलब यह distance बड़ी होगी और यह distance छोटी होती है ठीक है अब इसका standard equation drive करते हैं किसी भी conic section की standard equation अगर हमको find करनी है तो उसके लिए जो focus है उसके standard coordinate मालूम होने चीए और यह जो हमने directrix लिए है इसका भी standard equation हमको मालूम होना चीए ताकि जो create होने वाला conic section है वो जो figure generate होगी उसका हम standard equation find कर पाएं तो उसके लिए क्या करना होगा मेरे को यह जो line है इस line को क्या बोलूम है इसको बोल सकता हूं यहां पर axis और किसकी axis बोला जाएगे यहां पर हम hyperbola find कर रहे हैं तो axis of hyperbola axis ही क्यों बोले क्योंकि यह directrix पर perpendicular और focus से पास हो रही है दोनों condition satisfy हो रही है तो यह मेरे को मालूम है कि axis है अब यह जो point है P यह एक ऐसा movable point है जो कि इस restriction को follow करता हुआ आगे बढ़ रहे है मतलब ps upon pm equal constant और वो constant क्या e ठीक है और hyperbola के लिए यह e की value एक से बड़ी होनी च axis पर आ सकते है बिल्कुल आ सकते है कैसे कह सकता हूं मैं यह कि यह इस point पर इस line पर आ सकते है suppose यहाँ पर आने के बाद इसके position चेंज होगे तो उसको मैंने a से denote कर दिया ठीक है यह point P move करता हूँ यहां पर आ गया ओके और इस point की s से distance यानी as और इस point की line से distance अगर हम इसको z let करूँ तो az equal e होनी चाहिए ठीक है तो बिल्कुल इस point का existence है इस line पर क्योंकि यह जो point है यह इस zs line segment को e ratio 1 में divide कर रहे है मतलब as by az e ratio 1 है तो इसको यहां से यहां तक की distance अगर मैं e let करूँ तो यह distance मेरे पास 1 आएगी ऐसा इसका कहना है ठीक है तो यह जो a point है यह अभी तो इस line को internally divide कर रहे है क्या externally कर सकता है जैसे हमने ellipse में check किया था अगर यह externally करेगा तो वो इधर भी कर सकता है externally zs से बाहर इधर भी हो सकता है वो इधर भी हो सकता है किदर होगा? suppose मैं इधर point लेता हूं तो इधर अगर मैं point लोगा तो यह restriction follow नह एक से बड़ी एक से बड़ी आने का मतलब क्या है उपर वाली डिस्टेंस बड़ी है नीच वाली डिस्टेंस छोटी है यानि उस पॉइंट की ऐस से डिस्टेंस बड़ी होनी चीए और जो लाइन है उस से डिस्टेंस छोटी होनी चीए तभी मेरे को एक से बड़ी मिलेगी अगर मैं इस point A को यहाँ पे लेता हूँ, तो उस point की A से distance, AS, और यह तो मेरा numerator हो गया, और इस point की line से distance AZ, यह तो काफी बढ़ी हो गई, यहाँ नहीं यहाँ पे denominator बढ़ा रहा है, तो वो point इधर नहीं हो सकता, तो क्या मैं उस point A को इधर ले सकता हूँ, यहाँ पे कहीं, यहाँ पे मानलो मैंने point ले लिया A, यह A1 मानलो और यह A2 मानलो, ठीक है, तो क्या यह point इस line को इस ratio में डिवाइड कर पाएगा, इसको follow करता हुआ, देखते हैं, यह जो AS है, और AZ है, उनका ratio, एक से बड़ा अनची, ऐसा ही कह रहा है, ठीक है, तो इस point की focus से distance, यहाँ A2S, और इस point की vertex से distance, यहाँ A2Z, तो A2S बड़ा है, A2Z छोटा है, यहाँ Numerator बड़ा रहा है, Denominator छोटा रहा है, इसका मतलब हमको, जो externally division करना होगा, ZS का, इसी ratio को maintain करते हुए, तो वो point अब की बार इधर ना लेके, इधर लेना होगा, ठीक है, अब देखो, यह जो point था P, यही तो move करता हुआ, आगे बढ़ रहा है, और यह जो P moveable point है, यही तो create कर रहा है, इसका जो locus आएगा, वो ही तो क्या आएगा, वो ही तो हमारा hyperbola आएगा, ठीक है, तो इससे बनने वाली जो figure है, उसको मैं represent कर देता हूँ पहले, इस type से, और ऐसे यह इधर से भी जाएगा, A2 से, A2 यहाँ पे है, ओके, ठीक है, अब यह जो curve आईए न, यह वाली और यह वाली, इसे complete को ही बोलेंगे, hyperbola, ठीक है, अब यहाँ पे आप देख रहे होंगे, कि A2 और A1, यह दोनों मेरे को, दो vertices मिल चुके हैं, vertices क्यों बोल रहा हूँ है, क्योंकि vertices हमने पढ़ा था, starting में, conic section को start गया, तो पैरा बोला वाले case में ही, हमने इसको explain कर लिया था, कि जो conic section है, जो भी हमको safe मिल रही है, ठीक है, उसका अपनी axis के साथ, जो point of intersection होता है, वो क्यों होता है, vertices होता है, vertex होता है, ठीक है, तो एक vertex ही हो गया, ऐसी एक vertex ही हो गया, ठीक है, तो दो vertices हैं, अब यहाँ पे मेरे को, इस point S की position मालूम नहीं है, ठीक है, ऐसे point का coordinate क्या है, तो उसके लिए मेरे को coordinate axis, standard coordinate axis, यानि X और Y axis मेरे को लेने होंगे, तो यह जो horizontal, इसी को क्योंना, मैं X axis लेट कर लूँ, यह हो गया मेरा X axis, अब Y axis कहां पे लूँ, देखो यह दोनों, दिखने में ऐसा लग रहा है, कि यह दोनों symmetric हो, ठीक है, तो किस के along symmetric ले, क्योंना हम Y axis के along symmetric ले ले, अगर मैं Y axis के along symmetric लूँँगा, तो मेरे को A1 और A2 का midpoint जोगा, उससे Y axis को pass करना होगा, तो उसको मैं red line से represent कर देता हूँ, किसको Y axis को, ठीक है, तो यह मैंने select कर लिया red color, और यह मैंने drop की, लेकिन यह कह रहा है कि, यह दोनों vertices का midpoint होना चीए, हाँ ना, तो यह midpoint तो नहीं था, हाँ आब आज आएगा midpoint, लग बग यहाँ पे आएगी, कोई एक line, जो A1, A2 के midpoint से pass होगी, ठीक है, तो यह क्या है, यह है हमारा Y axis, यह वाला Y axis है, ठीक है, अब इसका जो midpoint आया, और वो midpoint X को भी cut कर रहा है, इसका मतलब यह क्या होगा, यह तो origin होगा, और origin के coordinate हमको मालूम है, तो इस midpoint को मैं C से represent कर लेता हूँ, और इसके coordinate कहेंगे 0,0, ओके, तो यहाँ पे C की A से distance जितनी आएगी, C की, इस point A से distance, अगर मैं small a लूँ, तो A1 की distance, A1 यह आपे आना, तो इस point C से, A2 की distance भी small a की equal आएगी, क्यों, क्योंकि A1, A2 का midpoint हमको मिल चुके है C, C से हम distance मेजर कर रहे हैं इनकी, ठीक है, तो इस vertex और इस vertex के coordinate मेरे को मिल चुके है, X axis पर लाई कर रहा है, इसका मतलब Y coordinate इसका 0 होगा, तो यह coordinate आया, A,0, लेकिन Y axis के left side है, तो यह negative A आएगा, minus A,0, और यहाँ पर क्या आया, plus A,0, ठीक है, लेकिन अभी भी मेरे पास focus के coordinate नहीं आये, vertex के तो coordinate आगे, vertices के coordinate क्या है, plus minus A,0, ठीक है, plus minus A,0, और यही आये थे ellipse में, लगग लगग ellipse वाले ही हमको case मिलेंगे, वो देखो कैसे आएंगे, तो अब इसका standard equation, drive करना है मेरे को, उसके लिए मेरे को focus के coordinate standard चीए, हाना, तो यहाँ पर मैं, जो vertices लिया हूँ, A1 और A2, तो A1 और A2 के format में, इस relation को कैसे लिखू, इस point की focus से distance, यानि A1, S, upon, इस point की line, directrix से distance, A1, Z, equal किस के आएगी, E के equal आएगी, ठीक है, ओके, दूसरा क्या, अगर मैं इस point से, यह distance निकलना चाहूँ था, A2 की focus से distance, यह नि A2S, और इसी point से, इस directrix की distance, A2Z, वो भी क्या आएगी, E आएगी, अब इन दोनों को solve करना हुगा, ठीक है, तो cross multiply करके, मैं next page पर इनको लिखता हूँ, first equation से, A1S की value मिलेगी, cross multiply करने के बाद, E times of A1Z, अब यह जो distance है, यह distance और यह distance, आप origin से, इनकी distance से compare करके निकलो, A1S मैं निकलना चाह रहा हूँ पहले, तो जो A1S है, A1S यह distance, इसको मैं क्या लिखूँ, अगर मैं origin से start करूँ तो, CS minus CA1, तो मेरे को A1S मिल जाएगी, A1S किसके को लाएगी, CS minus CA1, तो मैंने लिखा, CS minus CA1, equal, E times of A1Z, अब A1Z को देखो, A1Z, A1 यहाँ पे, Z यहाँ पे, मतलब यह distance मेरे को निकाल नहीं है, ठीक है, तो इस distance को मैं कैसे निकाल सकता हूँ, CA1 minus CZ, तो मैं लिख रहाँ यहाँ यहाँ पे, CA1 minus C, एक बार फिर से देखो, CA1 minus CZ, तो इसको मैं क्या लिखूँ, CZ लिखूँगा, CZ, ठीक है, अब यहाँ पे देखो, जो CA1 है, वो मेरे को small a मिल रहा है, CA1 क्या distance मिल रही है, small a, तो यहाँ पे मैं substitute करता हूँ, CA1 के बदले small a, equal, E times of CA1, small a minus CZ, इसको मान लेता हूँ मैं equation first है यह, अब इसको solve करता हूँ, A to S, equal क्या हैगा, E times of A to Z, ठीक है, तो A to S distance देखो, origin से, A to S, तो इसको मैं लिख सकता हूँ, A to C plus C S, A to C plus C S, equal, E times of A to Z, अब A to Z को मैं क्या लिख सकता हूँ, A to Z, यहनि A to C plus C Z, A to C plus C Z, यह दो equation आए, उससे पहले मैं distance मेरे को मिली हुई है, वो distance भी substitute करता हूँ, कौन सी A to C, कितनी है A है, A to C जहाँ पर है, वहाँ पर मैं small a लिख देता हूँ, A to C यहाँ पर है, तो इन दोनों के बदले मैं small a substitute करता हूँ, plus C S equal E times of small a plus C Z, अब इन दोनों equations को solve करना हुगा, तो एक बार मैं इन दोनों को add कर लेता हूँ, first और second को add करने पर, क्या मिलेगा, अगर मैं इनको add करता हूँ, first वाला, ये वाला, ये वाला, तो A cancel हो जाएगा, C S plus C, 2 C S, और इधर E to common है, दोनों equation में, और अंदर वालों को solve कर लो, तो C Z cancel हो जाएगा, 2 A मिलेगा, 2 small a, 2 से 2 cancel हो गया, 2 से 2 cancel हो गया, ओके, तो यहाँ पर C S की value क्या आई, फिर से A E आ गई है, और A E ये किसमें आई थी, ये ही ellipse में आई थी, इसका मतलब जो focus है, उसका coordinate क्या आ गया, वापस से A E आ चुका है, ठीक है, अब अगर मैं इन दोनों equation को minus कर दो, तो मेरे को C Z मिलेगा, ठीक है, अब मैं कर रहा हूँ, first minus second, पहले मैंसे दूसरे को minus कर दो, तो इस मैंसे इसको अगर मैं minus करूंगा, तो C S cancel, minus A और minus A, minus 2 A, equal, यहाँ पर इनको minus करना है, E तो common है दोनों में, ठीक है, इनको minus करना है, तो इसके sign change हो जाएंगे, तो A negative हो जाएगा, A positive से cancel हो जाएगा, यह negative और यह negative, negative 2 C Z, minus 2 C Z, minus 2 से complete equation में divide हो रहा है, तो यहाँ से E की value क्या आएगी, A की upon E आजाएगा, सोरी C Z की value, C Z की value क्या आएगी, A upon E, solve करने पर, C Z equal, A upon E, अब देखो C Z क्या है, C Z, C Z क्या है, मतलब, origin से इस line की distance, origin से distance कितनी दूर है, यह distance A upon E distance, यह line A upon E distance दूर है, इसका मतलब इसका equation आगया, क्या आगया, A upon E, C Z क्या आगया, A upon E, इसका मतलब, इस directrix का equation आगया, directrix का equation क्या आया, मेरे पास, equation of directrix, X equal, Y के parallel थी, तो क्या लिखेंगा, X equal, A upon E, simplest form में लिखेंगा, EX minus A equal, 0, ठीक है, तो हमको क्या-क्या मिले, vertices के coordinate मिल चुके, minus, plus minus, A, 0, और जो focus है, उसके भी coordinate आगया, मेरे पास, A, E, और जो directrix थी, उसका भी equation आचुके है, ठीक है, तो अब मैं वो, PS by PM वाला, funda यूज कर सकता हूँ, PS by PM, equal, E वाला, अच्छा, अब यहाँ पे देखो, PS distance, मतलब, P के coordinate मेरे को, let करने होगी, तो उसे point P के coordinate, मैं X, Y let कर लेता हूँ, ठीक है, तो PS distance निकालनी होगी, S के coordinate है मेरे पास, क्या, A, E, 0, ठीक है, तो PS distance निकाल लूँ पहले, या फिर मैं, बहुत साइड square कर देता हूँ, ताक कि distance formula, जब मैं apply करूँगा, तो उसमें root आएगा, और वो root अट जाए, ठीक है, तो क्या लिखो मैं इसको, PS square equal, E square into, PM square, ठीक है, तो PS distance निकालो, square है तो root नहीं लगाँगा, मैं, distance formula apply करेंगे, तो X minus X coordinate of focus, AE whole square, plus Y minus, Y coordinate 0 है, तो Y बचेगा, square equal, E square into, ये क्या PM, किसी एक point की line से distance, point P, जिसके coordinate X, Y थे, उसकी इस line से distance कैसे निकाले, इस expression में, वो point substitute कर दो, यानि, EX minus A, upon, root A square plus B square, root E square, 12 आएगा तो E, ठीक है, और Y का coordinate तो है नहीं, याँ पर, मतलब Y, वाली टर्म नहीं है, तो Y का coefficient 0 रहेगा, और इसका square था, तो मैंने square कर दिया, याँ पर क्या है, E square, वो square इससे cancel हो जाएगा, जब आप इसको expand करोगे, तो E square मिलेगा, ठीक है, इसको expand करो, X square plus A square, E square minus 2AE, X plus Y square, अब इसको भी expand करने पर, क्या मिलेगा मेरेको, E square X square, plus A square minus 2AE, X, तो negative 2AE, X इदर आके positive होगा, तो इसको cancel कर देगा, जो like terms हैं, उनको एक तरफ रख लो, मतलब X वाली, ऐसा करो, अब variable वाली term रख लो, X square और Y square वाली, तो X square ओलरीड है, यह इदर आएगा, तो minus E square X square हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर एक term और आ रही है, Y square, इसको आप transfer कर दो, तो आपको मिलेगा, A square minus A square E square, यहाँ से X square common लो, तो क्या मिलेगा, 1 minus E square, प्लस Y square, यहाँ से A square common लो, 1 minus E square, अब इस पूरी term से, इस complete equation में डिवाइड कर दो, तो आपको मिलेगा, X square upon A square, क्योंकि 1 minus E square cancel हो जाएगा, और Y square वाले के साथ, कोई cancel नहीं होगा, तो पूरा exit जाएगा, A square into 1 minus E square, equal 1, ओके, अब जो ellipse वाला case था, वो भी कुछ ऐसा ही था, यहाँ तक same आ रहा था, same यह मान के चलो, कि आप ellipse ही कर रहे हो एक तरीके से, लेकिन अब अंतर क्या आएगा, वो अंतर यहाँ पर आने वाला है, और वो अंतर क्या आने वाला है, यहाँ पर हम इसको B square substitute कर रहे थे, हना, तो B square इसको substitute कर रहे थे, लेकिन उस case में E की value एक से कम आ रही थी, तो B square को हमने positive बताया था वहाँ पर, लेकिन यहाँ पर क्या B square को हम positive बता सकते हैं, नहीं बता सकते, क्योंकि e की value यहां पर आपकी बार एक से बढ़ी है अगर एक से बढ़ी है और उसका square करोगे तो आप 1 point something आपको कुछ value मिलेगी 1 point is something और उसका square करोगे तो एक से तो बढ़ी आएगी और एक से बढ़ी आएगी तो यह 1 minus e square मतलब एक से बढ़ी value तो negative result आएगा तो उसको आप b square कैसे let कर सकते हो नहीं कर सकते ना तो ऐसा करो आप यहां से minus sign common ले लो तो इनके sign change हो जाएगे और वो minus यहां पर attack करेगा तो इस plus को minus कर देगा x square upon a square minus y square upon अब इसको मैं लिख सकता हूँ a square into 1 minus sorry e square minus 1 equal 1 और अब मैं इसको b square let कर लूँगा तो मेरे को कोई दिकत नहीं होगी क्यों क्योंकि b square positive quantity है और यहां पर e की value क्या थी hyperbola के लिए greater than 1 एक से बढ़ी तो एक से बढ़ी value का square करोगे तो वो भी एक से बढ़ाएगा और उस में से 1 minus करोगे तो positive quantity आपको मिलेगी और यह already square है यानि positive है तो यह पूरा को पूरा कैसा है positive है तो इस positive बड़ी सी quantity को मैं b square से substitute कर सकता हूँ जो कि वो भी perfect square है इसका मतलब positive आने वाल है ठीक है तो अब मैं इसको b square let करूँगा okay a square into e square minus 1 equal b square इसको मैंने लेट कर लिया यहां पर लेख देता हूँ ओकी तो equation क्या मनेगा x square upon a square minus y square upon b square equal 1 और यहां पर b square आपको मालूम है यह है ठीक है तो यह इस hyperbola का standard equation होगा ओके और यहां से अगर आप eccentricity की value find करना चाहो तो थोड़ी से change हो क्या आएगी और वो क्या आएगी e square minus 1 को आप as it is रखो a square को b square के upon transfer कर दो ठीक है अब यहां पर plus 1 है इदर आके sorry minus 1 है इदर आके plus 1 हो जाएगा यहनि e square equal b square upon a square plus 1 solve करो e square क्या हैगा a square plus b square upon a square अंतर आपको पता लग गया होगा वहाँ पर a square minus b square था और यहाँ पर a square plus b square है इसका मतलब जहाँ पर हमने b square लिया था ilips के लिए वहाँ पर हमने minus b square लिया रख था है ठीक है ऐसा हम बोल सकते हैं न तो e, a और b उसमें relation यह है यानि eccentricity हमको यहाँ से मिलेगी a और b की value अगर मिल जाती है तो जो हमने focus और directrix के equation लिये थे क्या यह जो हमको करू मिला है इससे भी हम दूसरा equation find कर पाएंगे क्या या फिर यह ही हमको मिलेगा मतलब अगर मैं focus को minus ae, 0 जो देखो हमको focus मिला था वो focus क्या मिला था ae अगर मैं उसको minus ae ले लू और जो directrix के equation हमको मिला था उसको मैं minus a upon e ले लू तो क्या मेरे को वो ही equation मिलेगा जो अभी हमने generate किया है ये वाला तो एक बार इसको check करते है तो अब की बार मैंने ये focus और ये directrix से लिये है तो इसको simplify करके मेरे को equation मिला directrix का e x plus a equal 0 और जो p point था उसके coordinate हमारे पास x, y थी अब जो conic section की mathematical definition उसको use करते है यानि ps by pm equal e तो यहाँ पे ps distance निकालनी होगी यानि ये point है ये point है दोनों के बीच के distance निकालो और उससे better आएगा कि मैं both side square कर दू ताकि root की कारणी खतम हो जाए ps square equal e square into pm square ठीक है तो ps square निकाल लेते है फटा फट तो x plus a e मिलेगा यहाँ पे whole square plus y square equal pm इस point की इस line से distance निकालनी है तो ये point यहाँ पे put करो इस expression में e x plus a और नीचे के आएगा only e square ठीक है और इसके साथ multiply था e square complete के square था न यहाँ पे और multiply के आएगा e square तो e square cancel हो जाएगा अब इनको solve करो x square plus a square e square plus 2 a e x plus y square equal e square x square plus a square plus 2 a e x तो ये term cancel होगी अब वो ही term मेरे को मिली है जो उस पहले equal equation में हमको मिली थी यहाँ से मैं x square common ले लेता हूँ तो मेरे को मिलेगा 1 और ये इदर आके minus हो जाएगा तो 1 minus e square मेरे को मिलेगा x square common लेने के बाद plus y square as it is equal यहाँ से मैं a square common ले लेता हूँ तो यहाँ पे तो मिलेगा 1 और यह डर मिदर आएगी तो minus हो जाएगी a square common आचुका तो e square complete equation को इससे divide कर दो तो आपको मिलेगा x square upon a square plus y square upon a square into 1 minus e square equal 1 अब इसको हमने क्या गया था इसका sign change गया था minus sign common लिया था क्योंकि e की value यहाँ पे greater than 1 है ठीक है तो इसको मैं b square नहीं लिख पाऊंगा negative आएगी तो उससे negative को positive गणाने के लिए मैं minus sign common लेकर यहाँ पे plus को minus कर देता हूँ x square upon a square minus y square upon अब यहाँ से minus sign common आ चुका तो मेरे को मिलेगा a square into e square minus 1 equal 1 और इसी को हमने b लिखा था b square लिखा था तो equation हमारे पास आया था x square upon a square minus y square upon b square इसी को हमने b square लिखा था equal 1 और यहाँ पे b square क्या था इसको हमने substitute किया b square से तो b square की value किया है a square into e square minus 1 यहनि वापस से वह equation आ गया और b square आप देख सकते हो a square into e square minus 1 हमारे पास था b square था हमारे पास a square into e square minus 1 और वो ही यहां पर जिन्टरेट होके आए है ठीक है इसका मतलब जो हमको ellipse मिला है उसके भी दो focus है ठीक है और दो focus जिनके coordinate क्या है ae,0 और minus ae,0 यानि plus minus ae,0 और दो ही उसकी director की से जोंगी जिसमें एक का equation हमको मिला था x equal a upon e, तो दूसरे वाले का x equal minus a upon e, यानि x equal plus minus a upon e, तो इसके जो कुछ important points से जो हमने find किये हैं, उनको एक बार लिख लेते हैं जिस hyperbola का equation हमने find किया है, वो देखने में कुछ ऐसा diagram आपको दिखेगा तो इसके जो important points अभी तक जो find कर चुके हैं और आगे जो points आएंगे, उन सभी को मैं याँ पे plot करूँगा तो यहाँ पर यह जो दो point आप देख रहे हैं, यह वाला और यह वाला, यह दोनों इसकी focus हैं, किसकी? इस hyperbola के लिए, ठीक है तो यह जो focus है और यह जो focus है, इनके coordinate हमको मिल चुके थे, plus minus ae, 0 आया था, तो plus ae, 0 और minus ae, 0 किसको ले? अगर मैं plus ae, 0 लिखना चाहूँगा, तो इसको लिखूँगा, क्योंकि यह y axis से right side है, positive x axis की और, तो x axis उसका positive होना चाहिए, मतलब ae positive होना चाहिए, तो plus ae, 0 इसका coordinate आएगा, उसको मैं s1 से represent कर लेता हूँ, यानि s1 का coordinate मेरे पास क्या है? ae, 0 और इसको अगर मैं s2 से represent करूँ, तो s2 के coordinate क्या हैंगे minus ae, 0 ठीक है, जो इसके 4 की थी, उसके coordinate हम find कर चुके हैं, अब बात करतें इसके vertices की, तो इसके जो दो vertices हैं, ये वाला और ये वाला, इनको हमने a1 और a2 नाम दिया था, ये हमारे पास a1 था, और ये हमारे पास a2 था, तो a1 के coordinate क्या है थे हमारे पास, a, 0, small a, 0, और a2 के coordinate हमारे पास थे, minus a, 0, ठीक है, और साथ के साथ ये जो point है, ये कौन सा point है, इस hyperbola का midpoint है, मतलब इसका center है, और center के coordinate भी हमने find किये थे, center क्या था, और origin के coordinate क्या थे, 0, 0, उसको हमने CC denote क्या था, ठीक है, अब य देख रहे हैं, ये हैं इसकी vertices, sorry, direct traces, तो indirect traces का equation क्या आएगा, एक का आया था, plus a upon e, और a का आया था, minus a upon e, तो इस वाली line का equation क्या आएगा, x equal a upon e, और इसका x equal minus a upon e, ओके, देखो, ellipse वाले case में भी ae, 0, और minus ae, 0, हमको foci के coordinate मिले थे, ठीक है, और यहाँ पे भी ऐसा ही मिल रहे है, लेकिन hyperbola की case में, जो e की value थी, eccentric की value होती है, वो x से बड़ी होती है, तो यहाँ पे small a किसको represent कर रहे है, इस origin से, a की distance को, यानि इस distance को, तो इस distance को, अगर मैं e से multiply करूँगा, और वो value यहाँ पे बड़ी आ रहे है, ae, यहाँ से, यहाँ तक की distance, c a से, बड बड़ी आएगी, अगर e की value एक से बड़ी आएगी, तो उसको आप e से multiply करोगे, तो वो distance भी बड़ी दिखेगी न, ठीक है, अब इसके axis की बात करते है, अगर मैं बात करूँ, ellipse की, तो ellipse में हमने क्या लिखा रहा, कि अगर e की value बड़ी आ रहे है, तो उसको हम major axis बोल मैं लिखू, तो यह तो x axis है, तो y equal 0 इसका equation हो जाएगा, लेकिन इस axis का एक नाम है, और इस horizontal axis का नाम है, transverse axis, ठीक है, और यह जो vertical axis है, इसको बोलते हैं, इसका conjugate axis, अच्छा, अब यह जो transverse axis है, और जो conjugate axis है, इनकी length क्या आएगी, तो जो transverse axis है, यानि जो horizontal है, उसकी length हमको find करना है, और वो length होती है, a1 और a2 के बीच की distance, यानि a1, a2, और a1, a2 हमने क्या लिखी, यहां से यहां तक की distance को small a लिया था, coordinate की बात हो रही थी, तो यहां पे minus और यहां पे plus apply किया था, तो यह total distance कितनी हो गई है, a यहां से यहां तक, और a यहां से यहां तक, 2a, ठीक है, तो जो transverse axis है, उसकी length क्या रहेगी, उसकी length रहेगी 2a, और बात करें, conjugate axis की, तो conjugate axis की length कैसे find कर सकते हैं, वो तब find करेंगे, यह जब हमको, यह जो hyperbola है, यह vertical format में दिया जाएगा, अभी तो horizontal format के साथ है, horizontal axis के साथ है, vertical axis के साथ इस type से बनेगा, तो उस case में, हम conjugate axis की length find करेंगे, और वो आएगा क्या, वो मैं यहां पे अभी plot कर देता हूं, मालो वो यहां पे, और यहां पे cut कर रहे है, ठीक है, इ लेकिन y coordinate कुछ तो होगा न, उसको मैं b let कर लेता हूं, तो वो b क्या आएगा, b और यह minus b, ठीक है, तो यह जो distance है, b1, b2, यह इसकी length होगी, conjugate axis की, ओके, तो इसकी length भी क्या आएगी, 2b आएगी, यहां से, यहां से, यहां तक की distance भी, और नीचे भी distance, distance की बात कर रहा हू तो यह, और यह कितने होगे, 2b होगे न, तो इसकी length भी कितनी रहेगी, 2b रहेगी, आपको एक बात और note करनी चाहिए, इस figure के लिए, यह जो figure है, यह किसके लिए आया है, x square upon a square minus y square upon b square equal 1 के लिए, हना, देखो, ellipse में हमने क्या क्या था, अगर major axis x से था, तो x square वाले के न लिखा था, 20 square को इसके नीचे लिखा था, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं करना आपको, यहाँ पे horizontal और vertical hyperbola कभी create करना है, अगर y square जो है, उसका coefficient आपको negative मिल रहे है, तो आपको horizontal वाला लेके चलना है, और अगर y square positive है, axis square negative है, तो उस case में आपको vertical hyperbola वाला case लेके च rate कर लूँ, और इस distance को, इस point को P2 और इसको Q2 ले लूँ, तो इनके coordinate मैं find कर पाऊंगा, जो P1 है, इसका x coordinate तो मेरे को मालूम है, Ae है, ठीक है, तो Ae इसका x coordinate हो गया, y coordinate के आएगा, यह मेरे को find करना होगा, यहाँ पे भी Ae आएगा, y के आएगा, वो मैं find करूंगा, यह यहाँ पे x coordinate क्या है, minus Ae, y मेरे को find करना होगा, और यहाँ पे भी इसका x coordinate minus Ae है, ठीक है, तो y coordinate कैसे find करूं, जो मेरे को इसका equation मिला हुआ है, उस equation में x coordinate, यानि Ae मैं put कर देता हूँ, तो क्या मिलेगा मेरे को, a square, e square upon a square, a square cancel only e square, यानि e square, और यह term इदर आएगी, तो minus 1 हो जाएगी, और वो term इदर आके positive हो चुकी है, y square upon b square, ठीक है, अब इसको transfer कर दो, तो आपको मिलेगा, b square into e square minus 1, equal y square, हाना, अच्छा, अब देखो, यह e square minus 1, हमने पहले भी find किया है, जब b square की value find की थी, उस case में, तो देखो, b square की value हमने क्या find की हुई है, b square हमने find किया था, तो यहाँ से देखो, e square minus 1 की value find कर लो, e square minus 1 की आएगा, b square upon a square, तो e square minus 1 की value में, यहाँ पे substitute कर रहा हूँ, b square upon a square, तो यहाँ पे जब मैं b square upon a square लिखूँँगा, तो क्या आएगा, b rise to power 4 upon a square, किसके equal, y square की equal, ओके, तो y coordinate क्या आएगा इसका, y coordinate मेरे को मिलेगा, plus minus b square upon a, तो यह वाला coordinate तो हो जाएगा, उपर है न, positive, first quadrant में है तो, b square upon a, और यह वाला minus b square upon a, यह वाला minus b square upon a, और यह वाला plus b square upon a, तो अब मैं इसकी lr के length find कर पाऊंगा, जितनी distance यह, उतनी distance यह आएगी, क्योंकि coordinate इनके same ही है, ठीक है, distance में तो हमको positive distance लेनी है, लेकिन जब आप इनका square करोगे, minus करके distance formula से, तो same आएगी, और वो आएगी क्या, तो मैं या तो p1, q1 find कर लूँ, या फिर p2, q2 find कर लेता हूँ, न, देखो तो, अगर मैं p1, q1 find करूँ, तो उसी को मैं lr की length बोल दूँगा, तो distance formula apply करेंगे, या फिर बिना distance formula apply कि आप जनरली find कर सकते हो, जो इसका y coordinate है, वो कितनी distance पे है, b square upon a, और नीचे भी इसी distance पे है, coordinate है, इसलिए negative है कि distance की बात करेंगे, तो b square upon a ही बोलेंगे उसको, तो कितने होगी, 2b square upon a, ये distance यहां से यहां तक और यहां से यहां तक, ठीक है, 2b square upon a, तो इसको मैं next page पर लिख देता हूँ, length of lattice rectum, 2b square upon a, और इसके साथ ही लिख लेते हैं, हमारे पास जो eccentricity आई थी, eccentricity a और भी इनमें जो relation था, वो क्या था, a square plus b square upon a square, ये relation हमको मिल चुके थे, ओके, अब हम discussion करते हैं, जो conjugate hyperbola है, उस पर जिसको हम बोल सकते है, vertical form of hyperbola, आप देख भी रहेंगे, ये vertical format में hyperbola आपको मिला हुआ है, तो यहाँ पर equation की मैं बात करूँ, तो equation जो हमको standard equation मिला था, ये वाला, आप देख रहे होंगे, x square upon a square minus y square upon b square, ठीक है, तो conjugate के लिए, अगर इसका conjugate find करना है, तो x square और y square के जो sign है, उनको change कर दो, तो यहाँ पर x square, इस वाले में तो x square positive, y square negative था, और यहाँ पर x square negative और y square positive हो जाएगा, ठीक है, दूसरा format आप यह देख सकते हैं, इसे दूसरे वाले में, अगर मैं minus 1 से multiply करूँगा, तो वापस यही मिल जाएगा मेरे को, ठीक है, तो इसमें exchange होने की क्या बात थी, लेक्तो जो sign है, वो change होते हैं, ठीक है, और दूसरी इसकी जो eccentricity है, वो भी change हो जाएगी, वहाँ पर देखो हमने a, b और e में relation find out क्या था, तो हमको मिला था, a square into e square minus 1, equal b square, यहाँ पर a और b replace हो जाएगे, मतलब exchange हो जाएगे, ठीक है, तो आपको a square equal b square into, यह relation मिलेगा, a square equal b square into e square minus 1, यहाँ से आप e find कर पाऊगी, किसके लिए, vertical form of hyperbola उसके लिए, ठीक है, अब बात करते हैं, इसके जो vertices हैं उनकी, तो सबसे पहले मैं center की बात करूँगा, तो center के है, x और y का point of intersection, यानि origin, तो center को हमने c से represent किया था, तो उसके coordinate के आएगे, 0,0 आएगे, अब मैं बात करता हूँ इसके vertices की, तो यहाँ प पर देखो, यह y axis है न, अगर यह y axis है, तो x coordinate इस line पर 0 रहेगा, तो x की value equation में 0 put कर दो आप, अगर x की value 0 put करोगे, तो minus x square upon a square तो cancel होगे, मतलब 0 मुन गया, तो यहाँ से y square की value क्या रही, b square की equal, तो y की value क्या रहेगी, plus minus b, मतलब आपको इसका coordinate क्या मिलेगा, 0, plus b, और इस वालेगा मिलेगा, 0, minus b, ओके, अब मैं बात करो इसकी 4 key, यह वाली और यह वाली, ठीक है, तो इसको हमने s1 और इसको s2 late किया था, ठीक है, तो यह y axis है, तो x coordinate तो इस पर 0 होगा, दोनों का x coordinate 0 होगया, और y coordinate क्या हैगा, 4 key की coordinate हम कैसे find करते थे, और जिन से जो vertex थी, वहां तक की distance को e से multiply करते थे, ठीक है, तभी तो हमको a e मिला था, वहां पे distance e, a थी, यहां से यहां तक a, और उसको फिर e से multiply किया था, तो a e, 0 और minus a e, 0 हमको मिला था, ठीक है, तो यहां पे भी e से multiply कर दो, जो vertex का coordinate आया उसको, यानि b को e से multiply करोगे, तो आपको coordinate मिलेग 0,be, और नीचे वाले का मिलेगा 0, minus b e, minus b को e से multiply करोगे, तो minus b e, तो यह होगे, इसकी focus के coordinate, यानि focus, दोनों हम find कर चुके हैं, और बात करे, direct traces के equation की, तो direct traces के equation हम कैसे find करते थे, x equal रहती थी, अगर वो vertical line थी, तो यहां पे horizontal है, यानि x के parallel है, तो आपको equation y equal करके मिलेग ठीक है, आएगा क्या, y equal क्या लिखे हैं, इसका भी और इसका भी, ये negative के equal आएगा, ठीक है, और ये positive रहेगा, तो जो vertices के coordinate थे, उसमें हम e से divide करते थे, तो यहां पे क्या आएगा, b upon e, equation आएगा, इसका b upon e, y equal b upon e, और इसमें minus b upon e, अब हम बात करते हैं, इसके axis की, ठी ठीक है, तो axis, जो इसको cut नहीं कर रहा, इन hyperbola को cut नहीं कर रहा, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं, conjugate axis, देखो जो standard equation हमने find क्या था न, horizontal वाला, उसके लिए हमने इसको conjugate बोला था, क्योंकि ये इनको cut नहीं कर रहा था, ठीक है, तो जो cut नहीं करेगा, उसको conjugate axis बोला और जो cut करता है, जैसे की horizontal इनको cut कर रहा था, उसको transverse axis बोल रहे थे, ठीक है, तो यहाँ पे transverse axis कौन सा होगा, जो इनको cut कर रहे है, यह यह, y axis को बोलेंगे, इसका transverse axis, vertical hyperbola के लिए, यह transverse axis होगा, y वाला, और जो x वाला है, वो conjugate axis होगा, ठीक है, अच्छा, अब इनके equation की बात करें, तो यह कौन सा axis, y equation है, तो इसका equation क्या बनेगा, x equal 0, और जो conjugate axis था, इस vertical hyperbola के लिए, तो वो कौन सा x axis था, तो x axis के लिए equation क्या होता है, y equal 0, तो conjugate axis है, उसका equation क्या आएगा, y equal 0, अब बात करतें, इसकी length की, तो यह length क्या आएगी, दोनों vertices के बीच की distance, तो यह distance कितनी है, b, और यह distance भी, b, तो b plus b, 2b, तो इसकी जो distance है, वो कितनी आएगी, 2b आएगी, इसक transversus axis की, ओके, और यह जो conjugate axis है, तो conjugate axis की length हम तभी finding कर सकते हैं, जब इसका conjugate हमको hyperbola मिले, तो वो कहीं ने कहीं, यहाँ पे भी cut करेगा, यहाँ पे भी cut करेगा, तो यह distance हमने क्या let की थी, a, तो यह distance से, अगर हमने a let की थी, यहाँ से यहाँ तक a, तो यहाँ से यहाँ त lattice rectum, LR, इसकी length हमको find करनी है, ओके, तो यहाँ पर यह कुछ न कुछ तो point होगा, suppose B1 point है यह, यह Q1 है, यह P2 है, और यह Q2 है, तो इनके coordinate के अगर मैं बात करूँ, तो coordinate क्या आएगा, इसका Y coordinate तो मेरे को मिल गया, Y coordinate क्या इसका BE है, ठीक है, तो BE तो इसकी Y, यहाँ से distance हो ओके, अब X की बात करूँ मैं, X की value, तो X की value के लिए क्या करना पड़ेगा मेरे को, जो BE है, Y coordinate, वो इस equation में put करूँगा, ठीक है, तो solve करने पे मिलेगा मेरे को A square upon B, तो यह वाला coordinate क्या हो जाएगा, यहाँ पे X तो positive है न, ठीक है, A square upon B, third quadrant में दोनों negative होंगे, यानि minus A A square upon B, और minus BE, इसमें X negative रहेगा, minus A square upon B, और Y positive मतलब BE, ओके, तो यह जो latest rectum है, इसकी length ही क्या हैगी, यहाँ से यहाँ तक की distance, प्लस यहाँ से यहाँ तक की distance, यह distance कितनी है, जितना X coordinate है, क्योंकि हम X के along चल रहे है, A square upon B, और यह distance, distance की बात कर रहा हूँ, तो X coordinate positive के साथ, A square upon B, तो total distance कितनी होगी, 2A square upon B, length of LR कितनी आ गई है, 2A square upon B, ओके, तो अब हम स्टार्ट करते हैं, जो exercise है, 11.5, उसका first question, जो elements of mathematics foundation book है, NCRT पर based, उसका हम chapter 11 कर रहे थे, conic section, और उसकी second last exercise है, 11.5 hyperbola, उसका basic हम अब भी पढ़ चुके हैं, और इसका first question देखते हैं, first question में आपको बोल रुक है, in each of the following hyperbolas, find the length of transverse and conjugate axes, eccentricity, coordinates of foci, and vertices, coordinate हमको foci के और vertices के coordinate find करने, length of LR, and equations of its direct traces, ठीक है, यह सब हमको find करने, बच्चा ही क्या, सब कुछ हा गया, इसमें, एक ही part में हो जाएगा, लेकिन अलग-अलग type के आपको vertical, जो hyperbola है, उसके equation भी रखें, और जो आपके standard था, जो horizontal था, उसके भी आपको equations दे रखें, तो सबसे पहला, जो first part है, इसको देखते हैं, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, equal के, जो right side है, उसको मेरे को one create करना होगा, ठीक है, one कब create होगा, जब मैं four से complete को divide कर दूँ, तो four को divide कर दो, four से divide कर दो, complete equation को, आपको मिलेगा, x square upon four minus, four by four cancel, y square by one लिख सकता हूँ, equal one, ठीक है, ओके, अब यहां से आप देख सकते हैं, कि जो y square है, उसका sign negative आ रहे है, इसका मतलब यह कौन सा hyperbola होगा, horizontal वाला होगा, ठीक है, first वाला होगा, तो यहां पे a और b find कर लो, आप, a की value क्या है, अगर मैं इसके standard format की बात करो, तो वो मिरे पास मिल रहा था, x square upon a square minus y square upon b square equal one, अब यहां से compare करके a और b निकाल लेंगे हम, a की value क्या आएगी, root 4 यानि 2, और b की value क्या आएगी, root 1 मतलब 1, a आगया मेरे पास, b आगया मेरे पास, ok, a और b आने के बाद, अब देखो मेरे को क्या find करने है, length of transverse axis, length of transverse axis, कौन सा है यह, यह horizontal वाला है, हना, horizontal के लिए जो transverse axis आए था, उसकी length हमने find की थी 2a, तो यहां पर a की value है, मेरे पास तो put कर दूँँगा मैं, 2 into a की value 2 है, solve करने पर क्या आएगा, 4 आएगा, और इसके conjugate axis की, इसने length पुछिया है, numbering कर लो यहां पर, यह first है, यह second है, length of conjugate axis, वो क्या थी, 2 भी थी, तो यहां पर 2 multiply B की value क्या है, B की value मेरे को 1 मिल रही है, यहां से इसके length आएगी 2 units, ओके, उसके बाद मेरे को third number पर find करने है, eccentricity, तो eccentricity के लिए हमने relation find किया था, e, a और b में, और वो relation क्या था, e square equal a square plus b square upon a square, ठीक है, तो e square की value find कर लो पहले, a square यानि 2 square 4, plus b square 1 square 1, और नीचे a square यानि 2 square 4, मतलब 5 upon 4, यह तो e square की value है, लेकिन मेरे को तो eccentricity find करनी है, यानि e की value find करनी है, तो e की value क्या आएगी, यहाँ पर root लगा दूँ में, simplify करने पर क्या आएगा, root 5 upon 2, plus minus नहीं लिख सकते हैं यहाँ पर, क्योंकि जो e है, वो 2 distance का ratio होता है, और distance कभी भी negative नहीं होती ही, तो यह negative नहीं हो सकता, ठीक है, e की value क्या आएगी, root 5 upon 2, और आप check कर सकते हैं, यह one point something आएगी, ठीक है, मतलब x से बड़ी आएगी, और जो hyperbola है, उसके लिए eccentricity हमेसा एक से बड़ी होती है, तो तीसरा point भी हमने find कर लिया e की value, नेक्स्ट हमको find करना है, coordinates of foci and vertices, अब जो foci है, उसका coordinate हमको find करना है, foci, उसको अगर मैं s से represent करूँ, तो s के coordinate हमने find किये थे, s के coordinate क्या आए थे, plus minus a e, 0, कब जब हमको equation कैसा मिला था, vertical, sorry, horizontal hyperbola का equation मिला था उस case में, ठीक है, तो s के coordinate क्या आएंगे, plus minus a multiply e, इसको multiply कर दो a के साथ, a की value है 2, तो मैं multiply 2 करूँगा, तो 2 cancel root 5, यानि plus minus root 5, 0, ये मेरे को foci की coordinate मिलेंगे, एक plus root 5, 0, और दूसरा minus root 5, 0 होंगा, ठीक है, उसके बाद find करने मेरे को coordinate of vertices, 5th point, इसको मैं v let कर लेता हूँ, ठीक है, तो v के coordinate मेरे को मिले थे, plus minus a, 0, ठीक है, तो यहां से vertices के coordinate के आएंगे, plus minus a, a क्या है, 2, तो answer आया मेरे पास, plus minus 2, 0, ओके, 5th point हो गया, उसके बाद find करने मेरे को length of lattice rectum, length of lr, 6th point, length of lattice rectum, अच्छा, lattice rectum की length क्या आए थी मेरे पास, 2b square upon a, horizontal के लिए, ठीक है, तो 2 multiply b square, b square क्या है, 1 square 1 upon a, a क्या है, a है मेरे पास, 2, solve करने पर क्या आएगा, 1 unit, ठीक है, ओके, आगे देखते हैं, अगला जो point है, अगला हमको find करने, equation of direct traces, direct traces के equation हमको find करने, ठीक है, तो numbering 7th है, यहां पर कर देता हूं, equations of direct traces, वो equation हमारे पास से क्या-क्या आई थे, यहां पर, देखो equation कैसे है, horizontal parabola वाला है, हाना, horizontal वाला, तो उस case में हमने equation find क्या था, x equal plus minus a upon e, ओके, तो equation क्या हैगा, x equal plus minus a, a, a के है मेरे पास 2, upon e, e है मेरे पास, root 5 upon 2, तो root 5 upon 2 लिखेंगे, तो वो उपर आके multiply हो जाएगा, यानि plus minus 4 upon root 5, अब इसको आप इदर transfer कर दो, तो equation आपको क्या मिलेगा, equation आपको मिलेगा, root 5 times of x, और ये plus minus 4 है, right side, इदर आएगा तो, sign change, लेकिन plus minus का क्या sign change, वापस वोई sign आएगे, तो plus minus 4 equal 0, ये इनकी direct traces का equation होगा, ठीक है, तो first part में हमने सभी value find कर लिए, next जो second part है, second part में भी आपको right side 1 create करना होगा, यानि complete equation को 6 से divide कर दो, 6 से divide करने पर मेरे को मिलेगा, x square, 2x square upon 6, मतलब x square upon 3, और इसमें 6 से divide करूँगा, तो y square upon 2 मिलेगा, equal 1 हो गया, अब ये किसके साथ comparable है, यहाँ पर y square negative आ रहा है न, तो ये comparable है, इसकी जो standard format थी, x square upon a square minus y square upon b square equal 1, इसके साथ ये comparable है, ठीक है, अब यहाँ से मैं compare करके a और b की value find कर पाऊंगा, तो a की value क्या आएगी, root लगा दो इन पर, root 3, और b की value क्या आएगी, root 2, a आ गया, b आ गया मेरे पास, ओके, अब वो सारी की सारी, जो 7 values हमने find की थी, 1 by 1, इसमें भी find करेंगे, ठीक है, जो ऐसे first part में find की थी, तो सबसे पहले जो value थी, वो थी हमारे पास, transverse axis, उसकी length, तो a, b, c, d, इस type से नाम दे देता हूं, ये numbering में already 2R है न, तो यहाँ पर मैं उससे first part को a से represent कर रहा हूं, फर्स्ट पार्ट क्या था, length of transverse axis, अब देख विए कौन सा है, ये तो horizontal वाले है, और horizontal वाले में हमने, उसकी length क्या find की थी, 2a, 2a, तो 2 multiply a की value मेरे पास root 3 है, तो इसकी length क्या आएगी, 2 root 3 units, ओके, blur तो नहीं हो रहा, ठीक है, उसके बाद, जो इसकी second axis थी, दूसरी वाली axis थी, उसकी length find करनी है, और उसको हम क्या बोल रहे थे, conjugate, length of conjugate axis, और वो length आई थी, 2b, इस वाले के लिए, ठीक है, horizontal के लिए, तो 2 multiply b की value क्या है, यहां पर b की value मेरे को मिल रही है, root 2, तो इसकी length कितनी आएगी, 2 root 2 units, ओके, ठीक है, तीसरे number पे हमको find करना था, इसकी eccentricity, होती क्या है, a square equal a square plus b square upon a square, ठीक है, तो पहले आप e square की value भी find कर लो, उसके बाद root लगा देंगे, a square क्या है, मेरे पास 3 आएगा, b square 2 आएगा, नीचे 3, यानि 5 upon 3, यह तो e square है, तो e की value क्या आएगी, root लगा दूँ में, और root लगा हूँगा, तो क्या आएगा, root के अंदर 5 upon 3, ठीक है, e की value मेरे को मिल चुकी है, अब जो d part है, d part में मेरे को क्या find करना था, इसकी जो foci थी उसके coordinates, ठीक है, तो foci के coordinates क्या होंगे, उसको मैं s से represent कर लेता हूँ, ठीक है, तो foci के coordinates मेरे को इसके लिए क्या मिले थे, plus minus a e, 0, open in 12, ठीक है, तो यहाँ पे foci के coordinates क्या हैंगे, s से मैंने plot किया था, उसको denote किया था, तो plus minus, इसको multiply कर दो a के साथ, एक है, root 3, root 3 से multiply करोगे, cancel, root 3, आपको मिलेगा, plus minus root 5, 0, ठीक है, इसकी foci के coordinates आगे हैं, अच्छा, next जो part था, इसका e part, उसमें हमको find करने थे, vertices find करने थे, foci के बाद था, हाँ, vertices ही find करने थे, ठीक है, vertices, उसको मैं v ले लेता हूँ, हाना, तो v के coordinate क्या आए थे, इसके लिए, horizontal के लिए, plus minus a, 0, ओके, तो v के coordinate क्या आएंगे, यहाँ पे, plus minus a की value क्या है, root 3, root 3, 0, ओके, f point, कितने होगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, इसके बाद एक और है, अच्छा, vertices भी हो गया, अब length of lettuce rectum, यह हमको find करनी है, length of lr, lettuce rectum के length क्या आए थी, इस वाले के लिए, horizontal वाले के लिए, तो यह आए थी, 2b square upon a, तो 2 multiply b square, 2, upon a, root 3, मतलग 4 upon root 3, आप इसको raise करके लिख दो, root 3 upon root 3, यानि 4 root 3 upon 3, इतने unit इसकी length of lettuce rectum हो जाएगी, ओके, इसके बाद equation और find करना था हमको, इसकी जो direct traces थे, उनका, ठीक है, last part, 6th part होगे, 7th part, z part, equations of its direct traces, horizontal वाले, horizontal वाले के लिए हमने इसकी equation क्या find की थी, x equal plus minus a by e, ठीक है, तो यहाँ पर क्या लिखूँ, x equal plus minus a, a क्या है, root 3, upon e, e है मेरे पास, root 5 upon root 3, वो उपर आजाएगा, यानि, plus minus 3 upon root 5, अब इस root 5 को आप इदर लियाओ, x के पास, तो आपको मिलेगा, root 5 x equal plus minus 3, थोड़ा और simplest form में लिखोगे, तो equation आपको मिलेगा, root 5 x, इदर आएगा, तो plus minus का sign change होगा, minus plus आएगा, उसको plus minus लिख सकते हैं, और क्या, 3 equal 0, तो ये इसकी direct traces के equations होगे, second part भी हमने complete कर लिया है, next जो third part है, third part में देखो, यहाँ पे सबसे पहले तो मेरा काम रहेगा कि इसको 1 बनाऊं, हना, उसके बाद देखूँगा, ये कौन से format में आ रहे है, तो 1 बनाने के लिए मैं complete equation को इसी constant 16 से divide कर दूँ, तो 16 से divide करने पर मेरे को मिलेगा, y square upon 16, minus x square upon 1, equal 1, ठीक है, अच्छा, अब यहाँ पे इसको मैं थोड़ा और तरिक्के से लिख लेता हूँ, minus x square upon 1, और plus y square upon 16, equal 1, ऐसा मैं इसको लिख सकता हूँ, ओके, अब मैं इसको compare कर सकता हूँ, किस के साथ, minus x square upon a square, plus y square upon b square, equal 1 के साथ, ठीक है, यहाँ से मैं a और b find कर लेता हूँ, तो a की value तो finally मेरे को क्या मिल रही है, 1, और b की value क्या है जाएगी, root 16, यानि 4, a और b मेरे को मिल चुके हैं, ठीक है, अब देखो, यह जो equation था, standard equation, यह वाला, यह कौन से hyperbola का था, यह vertical वाले का था, क्योंकि यहाँ पे x square negative है, और y square positive हा रहे है, हाना, तो इसको हमने किस में पढ़ा था, जो vertical hyperbola था, उसका standard equation था यह, ओके, तो अब की बार हमको, सारे के सारी, जो भी 7 point find करने हैं, वो सारे के सारे vertical hyperbola के लिए find करने हैं, तो सबसे पहला point था हमारे पास, उसको मैं A नाम दे देता हूँ, ठीक है, ए में हमको find करना था, इसकी जो transverse axis थी ना, उसकी length, length of transverse axis, अगर यह horizontal होता, तो मैं 2A लिखता हूँ, ठीक है, लेकिन यह vertical है, तो इसकी length क्या बनेगी 2B, ओके, तो 2 multiply, B की value क्या है, मेरे पास 4, यानि 8 units, ओके, अब जो इसकी दूसरी axis है, यानि इसकी conjugate axis, उसकी length भी मेरे को find करनी है, length of conjugate axis, वो अब की बार क्या बनेगी, वो बनेगी इसकी 2A, ओके, blur हो रहे हैं आपे, ठीक है, तो 2 multiply, A की value है, मेरे पास 1, यानि 2 units, इसका answer होगा, third part में हमको eccentricity find करनी थी, और vertical hyperbola के लिए, हमने वो relation find किया था, e square equal a square plus b square upon b square, क्योंकि मैंने वहाँ पे आपको वोला था, कि अब की बार आपको b square equal a square वाला format नहीं मिलेगा, a square equal b square into e square minus 1 मिलेगा, ठीक है, तो यहाँ से आप e square find करोगे, तो क्या आएगी, a square upon b square equal e square minus 1 आएगा, इस minus 1 को इदर transfer करोगे, तो 1 इसमें add करोगे, तो add करने पर क्या मिलेगा, a square plus b square upon b square, और इदर बचा रहेगा e square, यही मैंने यहाँ पे लिखाए, अगर यह horizontal होता, तो उस case में नीचे a square आता, और vertical है तो उस case में नीचे b square आ रहा है, यह ध्यान रखना आपको, अगर horizontal है, तो नीचे a square और vertical वाला है, तो आपको b square से डिवाइड करने है, ठीक है, अब इसमें value पुट कर लो, और e square find कर लो, पहले उसके बाद मैं square रहटा दूँगा, तो e की value आ जाएगी, a square, 1 plus b square, 16 upon 16, कितना, 17 upon 16, अब यहाँ से आप e की value find कर लो, तो क्या आएगा, root 17 upon 4, तो e की value भी मेरे को मिल चुकी है, root 17 upon 4, तीसरा point मैंने find कर लिया, next जो d point है, d point में हमको इसने पूछा था, जो इसकी 4 की थी, उनके coordinates, ठीक है, 4 की, उसको अगर मैं s से represent करूँ, s से denote करूँ, तो s के coordinate वहाँ पे तो horizontal था, वहाँ पे तो मेरे को plus minus ae, 0 मिल रहा था, और यहाँ पे क्या मिलेंगे, vertical है, तो x कोडिनेट तो उसका 0 होगा, ठीक है, और y कोडिनेट हमको मिला था, उसका plus minus b, उपर b थी और नीचे minus b कोडिनेट था उसका, तो मैंने लिखा plus minus b e, sorry, b e, ठीक है, e से eccentricity से multiply किया था हमने, तो यहाँ पे value put कर दो, और s की value find कर लो, s की value क्या आएगी, 0, plus minus, यह जो e आया, इसको b से multiply कर दो, 4 से multiply कर दो, तो 4 cancel root 17, ऐसा आ गया, यहनि इसकी 4K के कोडिनेट भी हमको मिल चुके हैं, ओके, इसके बाद हमको find करना था, इसके vertices के coordinates, ठीक है, जो next point हमारे पास e point, उसमें इसके vertices पुछें इसने, उसको अगर मैं v से denote करूँ, तो vertices के coordinate अगर horizontal होता, तो उस case में तो मेरे को क्या मिल रहे थे, plus minus a, 0, हाना, लेकिन यहाँ पे क्या मिलेंगे, 0, plus minus b, यह वाले, यहाँ पे put कर दो, v के coordinate आपको मिल जाएंगे, क्या मिलेगा, 0, plus minus b क्या है, 4 है, ठीक है, तो इसके coordinate होगे, plus minus 4, 0, plus minus 4, f point, 6th point, 6th point में हमको find करना था, इसकी length of lattice rectum, LR की length, length of lattice rectum, ठीक है, तो LR की length, अगर horizontal हमको मिल रहा था, hyperbola, तो उस case में 2b square upon a i थी, और vertical वाले case में हमने find किया था, तो वो length कितनी आई थी, वो length आई थी, 2a square upon b, इसके equal, अब आपको value put करनी है, 2 multiply a square, 1 upon b, 4, cancel हो रहा है, 1 by 2 answer इसका, ठीक है, अब इसका एक last point और बच गया, z point, 7th point, और उसमें हमको equation find करना था, इसकी direct traces के, ठीक है, equations of its direct traces, ओके, अगर ये horizontal होता, ये hyperbola, horizontal को represent करता, तो उस case में हमने इसका equation पढ़ा था, x equal करके, constant, और ओर constant क्या था, plus minus a upon e, लेकिन ये vertical वाला है, तो y equal आएगा, ठीक है, y equal, अब की बार, a ना आके क्या आएगा, b upon e, जो vertex के coordinate थे, उसमें eccentricity से divide क्या था, तो इसके direct traces के equation हमको मिले थे, ठीक है, आप concept वाला वीडियो, मतलब इसका थोड़ा सा पहले वाला part देखोगी, तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, तो यहाँ पे मैं value put करता हूँ, y equal plus minus b upon e, अब b क्या है मेरे पास 4, upon e, e क्या है मेरे पास, root 17 upon 4, तो वो 4 तो उपर आएगा, और root 17 नीचे आएगा, यानि plus minus 16 upon root 17, इसको आप cross multiply करो, यानि root 17 y के साथ आएगा, तो मेरे को equation मिलेगा, root 17 y, और यह इदर आएगा, तो plus minus ही लिखेंगे, इसको 16 equal 0, यह इसकी direct traces के equations होंगे, जो 4th part है, इसको देखते हैं, 4th part में सबसे पहले तो constant जो है इदर, right side उसको 1 create करो, 1 कैसे, complete equation को 144 से divide कर दो, तो आपको मिलेगा 16 upon 144, 9 time, यानि x square upon 9, minus 144 और उपर 9 है, cancel 16, तो यह मिलेगा y square upon 16, अब इदर आगया 1, ठीक है, अब देखो, यह किसके साथ comparable है, x square upon a square, minus y square upon b square, equal 1 के साथ, और यह तो horizontal hyperbola वाला case आगया, क्योंकि y square यहाँ पर negative आ रहे है, ठीक है, तो सबसे पहला काम क्या रहेगा हमारा a और b find करना, तो a की value निकाल लो यहाँ से, a की value क्या रहे है, इस पर root कर दो, तो 3 आएगा, और b की value क्या आएगी, 4, a आगया, b आगया, ओके, अब मैं one by one वो सारे के सारे points find करता हूँ, सबसे पहला point से हमको क्या find करना था पहले point में, trans versus axis की length find करनी थी, length of trans versus axis, तो यहाँ पे जैसे हमने first part को किया था, same, वैसे ही आपको करते चलना है, बस a और b की value थोड़ी change है, ठीक है, तो उसमें length क्या आई थी, 2, a, तो 2 multiply 3, यानि 6 unit इसका answer हो जाएगा, अब हमको b part में find करनी थी, length of, तो इसका दूसरा axis था, और उसका नाम क्या था, उसका नाम था, conjugate axis, conjugate axis, उसकी length क्या आई थी, उसकी length थी, 2b, तो यहाँ पर 2 multiply b की value क्या है, 4 है, 4 to the 8 units, ओके, ठीक है, दो value हमने find कर लिए, तीसरी value accent इसरी वाली थी, तो उसमें हमको relation क्या मिला था, कौन सा है ये, ये horizontal वाल है, तो यहाँ पर नीचे क्या करना होगा, a square करना होगा, a square प्लस b square अपोन a square, और vertical वाले में हमने नीचे 20 square किया था, second part में आपने देखा होगा, ठीक है, तो यहाँ से पहले e square find कर लो, उसके बाद e निकल लेंगे, e square करना 9 प्लस 16, और नीचे 9, 25 अपोन 9, तो e की value अब आपको मिलेगी 5 अपोन 3, root लगा होगी ना, तो 5 अपोन 3 आएगी, e की value आपने find कर लिए, ओके, 3 point आपने find कर लिए, चोथा point क्या था, जो d point है, वो था इसकी 4 key के coordinate कैसे निकलें, ठीक है, 4 key, उसको अगर मैं ऐसे denote करूँ, तो s के coordinate क्या यह थे, प्लस माइनस a e, 0, ठीक है, तो यहाँ पे, s के coordinate क्या आएंगे, प्लस माइनस, इसको आप e को आप a से multiply कर दो, 3 से करोगे तो cancel 5 आया, 5, plus माइनस 5, 0, इसकी 4 key के coordinate होगे, और जो d point, e point था हमारे पास, उसमें क्या find करना था, इसके vertices के coordinates, अगर मैं उसको v से denote करूँ, तो v के coordinate क्या थे, coordinate आएंगे, प्लस माइनस, e क्या है मेरे पास 3, तो यह आएगा 3, 0, ठीक है, f point में हमको इसने find करने के लिए बोल रखा था, कि इसकी जो lattice rectum है, उसकी length ही क्या आएगी, length of lr, length of lattice rectum, तो lattice rectum हमने find की थी, 2b square upon a से, ठीक है, तो 2 multiply b square, यानि 16, upon a, 3, 32 upon 3 units, ओके, और इसका जो last point है, z point, उसमें हमने find करने के लिए बोल रखे इसने, equations of its directrices, और वो equation हमने find क्या था, यह कौन से है, horizontal, तो इसके लिए find क्या था, x equal plus minus a by e, इस formula से, ठीक है, तो x equal plus minus a, a क्या है, मेरे पास 3 है, upon e, e क्या है, e है, मेरे पास 5 upon 3, तो यह नीचे वाला 3 उपर आजाएगा, इसके साथ multiply हो जाएगा, तो plus minus 9 upon 5 मिलेगा, cross multiply करवाओ, तो आपको क्या मिलेगा, 5x और यह इदर आएगा, तो plus minus 9 equal 0, यह उस hyperbola की direct traces का equations होगा, first का, जो last part है, fifth part, अब इसको देखते हैं, तो सबसे पहला काम क्या रहेगा हमारा, जो constant है, right side, उसको one create करना, और यह one कब बनेगा, जब मैं minus 18 से complete equation को divide कर दूँ, तो divide करतें minus 18 से complete equation को, तो यहाँ पर minus 18 upon में करूँँगा, तो क्या मिलेगा, 3 6 यह नी minus 6 मिला, मतलब x square upon minus 6, उस minus को मैंने उपर transfer कर दिया है, ठीक है, और इस वाले में जब मैं minus 18 से divide करूँगा, तो minus से minus cancel, प्लस हो गया, और 6 cancel, यहाँ पर 3 आएगा, यानी y square upon 3, equal 1, minus 18 में minus 18 से divide करूँगे, तो 1 आएगा, ठीक है, अब देखो, यह किसके साथ comparable है, यह वाला तो, minus x square upon a square, प्लस y square upon b square, equal 1, इसके साथ comparable है, और यह किसका standard equation है, यह तो vertical format में जो हैपरबोला हमको मिला था, उसका standard equation है, ठीक है, यानी हमको vertical वाले सारे case से लेके चलने होंगी, तो first case में उससे पहले आप a और b निकाल लो, a की value क्या आ रही है, इस पे root कर दो, root 6, और b की value क्या रही है, root 3, a आ गया, b आ गया, ठीक है, अब first point में हमको क्या find करना था, first point blur हो रहा है क्या, अब यह हो गया, ठीक है, first point में हमको find करना था, इसकी जो transverse axis है, उसका equation, sorry, उसकी length, length of transverse pen खत्म, axis, तो इसका equation अगर यह horizontal होता न, यह वाला होता, यह वाला, ठीक है, तो उस case में, इसकी transverse axis का equation, length हमने 2a find की थी, और vertical के लिए हमने find क्या था, 2b, value put करो, 2 multiply value of b, root 3, तो इसका answer आया, 2 root 3 units, ठीक है, b point पर हमको, दूसरी इसकी जो axis थी, conjugate, उसकी length find करनी थी, length of conjugate axis, वो यहाँ पर क्या बनेगी, वो बनेगी 2a, 2 multiply value of a, root 6, यहनि 2 root 6 units, इसका answer होगा, next is o, c point था, उसमें आपको eccentricity की value find करनी थी, तो e square, किसकी को लाए था, a square plus b square upon b square, अगर यह vertical है, उस case में upon b square, यह horizontal होता, यह vertical था, तो यह वाली value, अगर यह horizontal होता, तो नीचे a square लिखते, ठीक है, यहाँ से, आप e square की value find कर लो, पहले, a square क्या है, 6 plus 3, और नीचे b square, 3, उपर 9, नीचे 3, am I right? एक बर फिर से देखो, a square, 6, b square, ओके, upon b square, 3, ठीक है, तो e की value क्या आ रही है, e की value only root 3 आ रही है, ठीक है, अच्छा, e की value आगी बस, यह find करना था, c point में तो, d point, d point में हमको क्या find करना था, इसकी जो foci है, उसके coordinates, ठीक है, foci, अगर मैं उसको ऐस से represent करूँ, तो, अगर यह horizontal होता, उस case में plus minus a e, 0 लेता, लेकिन यह तो vertical वाल है, तो उस case में क्या लेंगे, 0, plus minus b e, यहाँ पर value put करनी है आपको, s के coordinate आपको मिल जाएंगे, 0, plus minus b को e से multiply कर रखे इसने, तो यह जो है, इसको multiply कर दो इसके साथ, तो root 3 into root 3, 3 हो गया, ठीक है, vertices को अगर मैं v से denote करूँ, तो v के coordinate, horizontal वाले case में हमको मिले थे, plus minus a, 0, vertical वाले case में मिलेंगे, 0, plus minus b, value put करो, तो v के coordinate क्या हैंगे, 0, plus minus b की value देखो क्या है, root 3, ठीक है, f point, 6th point इसका, f point में हमको find करना था, जो इसकी length of lattice rectum है वो, ठीक है, lattice rectum की length, blur हो रहा है, length of lr, अगर ये horizontal होता, अगर ये horizontal होता, उस case में length of lattice rectum 2b square upon a find की थी, लेकिन ये तो vertical है, तो vertical वाले case में हम क्या लिखेंगे, 2a square upon b, अब आपको value put करनी है, 2 multiply a square, 6, upon b, root 3, यानि 12 by root 3, इसको simplify कर लो, root 3 से उपर नीचे multiply कर दो, तो आपको मिलेगा 12 root 3, और नीचे बन गया 3, ये 3 इसको cancel करेगा 4 time, तो आपको finally answer क्या मिलेगा, 4 root 3 units, अब दिख गया, ठीक है, ओके, next जो इसका point था, वो हमको find करना था, इसके equations, last point था इसका न, EFZ, किसका equation, इसकी direct traces के equations, equations of its direct traces, अगर ये horizontal होता, उस case में हमको equation क्या मिलते, X equal plus minus A upon E, लेकिन ये तो vertical format में है, vertical format में क्या मिलेगा, Y equal plus minus B upon E, ठीक है, Y equal plus minus B क्या है, B है मेरे पास root 3, upon E, E है मेरे पास, root 3, ये तो cancel, यानि Y equal plus minus 1, आप इसको इदर transfer करके लिखोगे, तो भी sign तो ये रहने वाले है, plus minus 1 equal 0, इसी के साथ, आपका first equation complete होते है, thank you, आपका